Hello everyone, welcome back to Select IAS. Select IAS की UP Special Series में आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, आज की क्लास में हम कवर करेंगे उत्तर प्रदेश की कला एवं संस्कृति। उत्तर प्रदेश का आर्ट एंड कल्चर आज की क्लास में कवर होगा। आपको बता दें कि यूपी स्पेशल के पोर्शन को हम घटना चक्र उत्तर प्रदेश तथ्यसार के माध्यम से कवर कर रहे हैं। ये मैगजीन 2023 के लिए लेटेस्ट मैगजीन है। इसकी काफ़ी सारी क्लासेस आ चुकी हैं और उनकी प्लेलिस्ट भी इसी चैनल पर बना दी गई है, तो आप प्लेलिस्ट को देख सकते हैं। चलिए फिर स्टार्ट करते हैं आज की क्लास। देखिए, यहाँ से हमारा उत्तर प्रदेश की कला एवं संस्कृति शुरू हो जाता है। उत्तर प्रदेश में सांस्कृतिक रूप से शांतिपूर्ण सह अस्तित्व और समन्वय की परंपरा रही है। यहाँ हिंदू, बौद्ध, जैन, इस्लाम, सिख एवं सनातन सभी धर्मों के अनुयायी एक साथ रहते हैं तथा एक दूसरे के सामाजिक, सांस्कृतिक, आर्थिक और धार्मिक जीवन को प्रभावित एवं समृद्ध करते हैं। समन्वय की यह प्रक्रिया वास्तुकला तक में देखी जा सकती है। पंद्रहवीं शताब्दी के आरंभ की जौनपुर की अटाला मस्जिद, फतेहपुर सीकरी के पंचमहल, सिकंदरा में अकबर के मकबरे, सभी में बौद्ध विहारों की झलक देखी जा सकती है। आगरा के दीवान ए खास में विष्णु के सिंहासन तथा शेख सलीम चिश्ती की मजार के सर्पिल ब्रैकेट में जैन प्रभाव की झलक मिलती है। हिंदू वास्तुकला की पहचान कमल, कलश, जंजीर और घंटा आदि सीकरी में भी देखी जा सकती है। ताजमहल के गुंबद अरब, ईरानी या तुर्क गुंबदों से भिन्न हिंदू बौद्ध वास्तुकला की प्रतिकृति प्रतीत होती है। इसके अलावा संगीत में अमीर खुसरो ने त्रितंत्र वीणा और पखावज के नए संस्करण, सितार और तबला दिए और हिंदुस्तानी संगीत में ख्याल तथा अनेक नई प्रवृत्तियां समायोजित की। कथक भक्ति नृत्य के रूप में मथुरा वृंदावन में विकसित हुआ और लखनऊ ने उसमें भाव और अभिनय के नए रंग भरे। चलिए अभी बात करते हैं संगीत कला की। तो संगीत कला को यहाँ पर हम डिटेल में समझेंगे। संगीत कला प्राचीन काल में रचित भरत मुनि का नाट्य शास्त्र उत्तरी भारत के संगीतज्ञों की बाइबिल है। उत्तर प्रदेश के लोक संगीत ने काफी, पीलू, वृंदावनी, सारंग जैसे रागों को जन्म दिया है। महाप्रभु वल्लभाचार्य ने मथुरा वृंदावन में पुष्टि संप्रदाय की स्थापना की, जिसका मुख्य विषय कृष्ण लीला था। इसके अलावा वल्लभाचार्य ने संगीतबद्ध भजन पदों के गायन को मंदिरों में अर्चना पद्धति के रूप में प्रचलित किया। कृष्णा भक्ति संप्रदाय में अष्ट प्रहर उपासना का विशेष प्रचलन हुआ। वल्लभाचार्य के पुत्र एवं शिष्य विठ्ठलनाथ ने कृष्णलीला गान संप्रदाय के रूप में अष्टछाप कवियों की स्थापना की। तो इन पॉइंट्स को आपको एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से याद रखना है। अष्टछाप में शामिल कवि कौन-कौन से थे, यहाँ पर आप देख सकते हैं। अष्टछाप में शामिल कवि थे सूरदास, नंददास, परमानंद दास, कुंभन दास, चतुर्भुज दास, छीत स्वामी, गोविंद स्वामी एवं कृष्णदास।
स्वामी हित हरिवंश को श्रेष्ठ संगीतज्ञ होने के कारण कृष्ण की वंशी का अवतार माना जाता था। तो आप देख सकते हैं कृष्ण की वंशी का अवतार किसे माना जाता था? स्वामी हित हरिवंश को। हित हरिवंश ने चौरासी पदों को चौदह राग रागनियों में निबंध किया है। सखी संप्रदाय के प्रवर्तक स्वामी हरिदास ने कैलीमाल तथा अष्टादश पदों की रचना की है। उन्होंने केलीमाल में 110 पदों का राग विभाजन भी किया है। इसके अलावा स्वामी हरिदास को अनेक विद्वान ध्रुपद की डागुर बानी का प्रवर्तक मानते हैं। उन्होंने मंदिरों में ध्रुपद गायन द्वारा अर्चना पद्धति का श्री गणेश किया। हरिदास तानसेन के गुरु थे, जो अकबर के समकालीन थे। तो आपको याद रखना है कि हरिदास तानसेन के गुरु थे और अकबर के ये समकालीन थे। स्वामी हरिदास ने केलीमाल संग्रह के माध्यम से अर्चना प्रधान ध्रुपद गायन तथा अपनी शिष्य परंपरा से संगीत को समृद्ध किया। ग्रंथ नाद विनोद में स्वामी हरिदास के आठ शिष्यों का उल्लेख किया गया है। बैजू, तानसेन, गोपाल लाल, मदन राय, रामदास, दिवाकर पंडित, सोमनाथ पंडित तथा सौरसेन। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि स्वामी हरिदास के आठ शिष्यों का उल्लेख कहाँ पर किया गया है। ये नाद विनोद इनके ग्रंथ में किया गया है। स्वामी हरिदास ने प्रचलित वीणा में 18 के स्थान पर 22 या 24 पर्दे लगाकर नई वीणा वादन शैलियां भी प्रचलित की। इसके अलावा तानसेन ने स्वामी हरिदास से वीणा वादन की शिक्षा भी प्राप्त की थी। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि तानसेन अकबर के दरबार में रहते थे तथा उन्हें ध्रुपद शैली की गायकी में महारत हासिल थी। तो आपसे पूछा जा सकता है कि तानसेन को कौन सी शैली में महारत हासिल थी, तो ध्रुपद शैली, ये आपको याद रखना है। स्वामी हरिदास की ध्रुपद गायन शैली गोबरहार थी। स्वामी हरिदास ने तानसेन को दीपक राग, बैजू बावरा को मेघ राग तथा गोपाल नायक को मालकौंस राग में सिद्धि शक्ति दी थी। हरिदास जयंती समारोह एवं ध्रुपद मेला भाद्रपद शुक्ल पक्ष में मथुरा में प्रतिवर्ष होता है, जिसमें श्रेष्ठ संगीतज्ञ भाग लेते हैं। आपको याद रखना है इस मेले के बारे में, कहाँ पर होता है? मथुरा में। कहा जाता है कि स्वामी हरिदास को मार्गशीर्ष शुक्ल पंचमी संवत पंद्रह सौ सड़सठ को बांके बिहारी ने दर्शन दिए थे। यह तिथि विहार पंचमी या श्री पंचमी के नाम से प्रसिद्ध है तथा इस दिन निधिवन में विशेष संगीत समारोह होता है। इसके अलावा हरिदासी संप्रदाय के पांच मुख्य संगीत अर्चना केंद्र थे। सबसे पहला है बांके बिहारी का मंदिर, जहां स्वामी हरिदास को दर्शन हुए थे। दूसरा है निधिवन। निधिवन स्वामी हरिदास तथा उनके शिष्यों के आश्रम एवं स्वामी जी का समाधि स्थल है।
तीसरा है गोरेलाल का मंदिर। स्वामी जी की शिष्य परंपरा में नरहरि देव के उपास्य। इसके अलावा श्री रसिक बिहारी, स्वामी रसिक देव के ठाकुर तथा टटिया या थट्टी स्थान स्वामी ललित मोहिनी देव द्वारा यह स्थापित है। मीरा की भांति ब्रज में कृष्ण भक्तिधारा की ताज बेगम का नाम प्रसिद्ध है, जिन्होंने विट्ठलनाथ से दीक्षा ली थी। वह ध्रुपद धमार की प्रसिद्ध गायिका थी। वैष्णवाचार्य स्वामी रामानंद के शिष्य सुर सुरानंद ने 500 ध्रुपद बंदिशों की रचना की थी, जो आज भी रामानंदी ध्रुपद नाम से प्रचलित है। इसके अलावा आराध्य की अष्टयाम प्रातः जागरण से रात्रि शयन तक संगीत आत्मक उपासना का प्रचलन वल्लभ संप्रदाय के भक्तों में अभी भी प्रचलित है। अयोध्या के पुराने कथक कलाकारों में संत गोपाल मिश्र, लोटन जी, नानक जी उल्लेखनीय हैं। प्रसिद्ध मृदंग वादक कोदऊ सिंह बहुत समय तक अयोध्या में रहे। अमीर खुसरो का जन्म प्रदेश के कासगंज ज़िले के पटियाली गाँव में बारह सौ तिरपन ईस्वी में हुआ था। अमीर खुसरो ने ईरानी संगीत रागों में प्रचलित भारतीय रागों का मिश्रण करके अनेक श्रुति मधुर रागों का आविष्कार भी किया था। इसके अलावा पूर्वी गौड़ कांगली तथा एक अन्य राग के सम्मिश्रण से साजगिरी, हिंडोल तथा नैरिज के मिश्रण से प्रस्तुत यमन, सारंग, पतवल और रास्त को मिलाकर बनाए सरपर्दा तथा सहानाज एवं पटराग के मिश्रण से बने जिल्फ, गारा आदि ऐसे आविष्कारों में प्रमुख हैं। खुसरो ने ईरानी शैली की तरह कव्वाली, तराना, कोलक कलबाना, नक्केश गुल आदि शैलियों का प्रचलन किया था। खुसरो को तबला तथा सितार वादों के आविष्कार का श्रेय भी दिया जाता है। खुसरो ने ही तत्कालीन ध्रुपद गायन शैली में ईरानी संगीत का मिश्रण करके नई गायन शैली का निर्माण किया था, जो आगे चलकर ख्याल गायन शैली के नाम से लोकप्रिय हुई। इसके अलावा खयान गायन शैली ने बाद में ध्रुपद का स्थान लिया था, ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट है आपका बिलावल सप्तक। बिलावल सप्तक पर आधारित इस शैली ने भारतीय संगीत को दो भिन्न गायन वादन पद्धतियों में विभाजित कर दिया। उत्तर भारत में प्रचलित हिंदुस्तानी संगीत पद्धति तथा दक्षिण भारत में प्रचलित कर्नाटक संगीत पद्धति। खुसरो के पौत्र मसीत खां ने सितार की मसीत खानी वादन शैली का प्रचलन किया था। जौनपुर के सुल्तान हुसैन शाह सरकी ने ख्याल गायकी को व्यापक रूप से लोकप्रिय बनाने के साथ टप्पा शैली का भी प्रचलन किया था। इन्हें आपको विशेष रूप से याद रखना है कि जौनपुर के सुल्तान हुसैन शाह सरकी ने ख्याल गायकी को व्यापक रूप से लोकप्रिय बनाया और इसी के साथ टप्पा शैली का भी प्रचलन किया। मेहंदी उस्ताद रहीमुद्दीन खां, मुश्तरी बाई, बेगम अख्तर आदि श्रेष्ठ गायक संगीतज्ञ फैजाबाद वर्तमान अयोध्या के थे। तो आपको ये भी याद रखना है कि ये कहाँ के थे, अयोध्या के।
इसके अलावा शंभू महाराज ने रहीमुद्दीन खां से ठुमरी की शिक्षा प्राप्त की थी। टप्पा शैली को सुप्रतिष्ठित करने वाले पंजाब के सौरी मियां फैजाबाद वर्तमान अयोध्या में बस गए थे। वाराणसी की सितारा देवी तथा अलखनंदा देवी ने कथक नृत्य के क्षेत्र में ख्याति प्राप्त की थी। प्रसिद्ध सारंगी वादक मिर्जापुर के पंडित शंभुनाथ मिश्र भी वाराणसी आकर बस गए थे। अकबर अली खां, सादे खां, रसूलनबाई, चित्राबाई तथा इमामबाई ने वाराणसी के टप्पा गायन को समृद्ध किया। खुले चक्करदार बोल परन गतो लड़ियों की प्रधानता के लिए प्रसिद्ध बनारसी राग की परंपरा का प्रवर्तन पंडित राम सहाय ने किया था। ये आपको याद रखना है। वायली, वायलिन वादन श्रीमती एन राजम, सहनाई वादन में उस्ताद बिस्मिल्लाह खां, सितार वादन में पंडित रविशंकर, राजभान सिंह, उस्ताद मुश्ताक अली खां तथा नृत्य में उदय शंकर एवं गोपी कृष्ण ने वाराणसी का गौरव बढ़ाया है। काशी विश्वनाथ मंदिर में प्रातःकाल सहनाई वादन की परंपरा आज भी प्रचलित है। अस्सी घाट वाराणसी के खुले प्रांगण में गंगा तट पर ध्रुपद मेला आज भी शिवरात्रि के अवसर पर आयोजित किया जाता है। इसे प्रारंभ करने का श्रेय डॉक्टर लालमणि मिश्र एवं उनके सहयोगियों को दिया जाता है। इसके अलावा रामपुर रियासत के नवाब हामिद अली तत्कालीन मूर्धन्य ध्रुपद गायक उस्ताद वजीर खां के शिष्य थे। बिंदादीन जैसे कथक नृत्य के आचार्य तथा कोदऊ सिंह जैसे पखावज वादक वाजिद अली शाह के दरबार में थे। ठुमरी के प्रणेता महाराज बिंदादीन थे। उस्ताद खुर्शेद अली खां लखनऊ गायकी के पितामह माने जाते हैं। वाजिद अली शाह रहस्य नृत्य का विशाल आयोजन करते और कृष्ण की भूमिका में स्वयं को प्रस्तुत करते थे। वाजिद अली शाह ने स्वयं अख्तर पिया तथा बिंदादीन ने शनद पिया उपनाम से ठुमरी की अनेक बंदिशें तैयार की हैं। वाजिद अली शाह के समय में कथक नृत्य एवं ठुमरी को विशेष लोकप्रियता प्राप्त हुई। नवाब वाजिद अली शाह के काल को अवध की कला की दृष्टि से स्वर्ण युग कहा जा सकता है। बिंदादीन के अतिरिक्त शंभू महाराज, लच्छू महाराज और बिरजू महाराज ने लखनऊ कथक शैली को नई दिशा दी थी। फ्रेंड्स, इससे आगे अभी हमें काफ़ी सारे घराने देखने हैं, जैसे कि आपका लखनऊ घराना है। इसी प्रकार से काफ़ी सारी चीज़ों को अभी हमें आगे डिस्कस करना है, लेकिन आज की क्लास में इतना ही। आगे की चीज़ें नेक्स्ट क्लास में कवर की जाएंगी। आपको डेली क्लासेस को देखना है, रेगुलर फॉलो करना है। आज की क्लास में इतना ही, मिलते हैं फिर नेक्स्ट क्लास में। Thank you so much friends for watching the class. Keep watching, please like, share and subscribe. Thank you.